हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राजन और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dileep tailors and boutique में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे चार डॉट ब्लाउज की कटिंग, जिसकी लंबाई है साढ़े तेरह इंच की, चालीस इंच का चेस्ट, चौंतीस इंच कमर, ग्यारह इंच का शोल्डर है, साढ़े छः इंच सामने गला, आठ इंच पीछे का गला है। ग्यारह इंच शोल्डर ब्लाउज के नाप पर है और ये जो पूरा नाप है ब्लाउज से लिया गया है, बॉडी मेजरमेंट नहीं है। तो इस हिसाब से हम करेंगे कटिंग, बाकी सारी चीज़ों को आगे कटिंग में देखते हैं। तो चलिए ये मेज़रमेंट का पेपर हटाते हैं। इसके बाद हमें चाहिए डबल फोल्ड का एक पेपर। ओपन साइड रखेंगे हम अपनी तरफ इस तरह से, और उसके बाद देखना सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं लंबाई से। तो लंबाई में एक इंच का मार्जिन लेंगे, ये होगा हमारा साढ़े चौदह इंच मार्जिन मिला के, और ये निशान लगा लेंगे एक इस तरह से। उसके बाद एक और निशान लगाएंगे, ये भी साढ़े चौदह इंच का। दोनों निशानों को स्केल से मिला लेना है। अब इसके बाद हम बात करते हैं शोल्डर। तो जैसा कि मैंने बताया ग्यारह इंच ब्लाउज के नाप पे शोल्डर है, तो इसमें एक इंच का मार्जिन लेते हैं हम जब ब्लाउज का नाप लिए हों, और एक इंच का मार्जिन लेने के बाद बारह इंच हो जाएगा, तो ये हाफ करके छः इंच पर निशान लगाना है। शोल्डर इसमें ज़्यादा क्यों, छः इंच पर इसलिए लग रहा है क्योंकि पीछे का गला जो है ज़्यादा डीप नहीं है और चेस्ट भी हेवी है। तो ये निशान इस तरह से मिलाए। मिलाने के बाद चालीस इंच चेस्ट में छः इंच का आर्म होल, ये सीधा सीधा मैं बात करता हूँ हमेशा, छः इंच का सीधा निशान लगाएंगे। उसके बाद जो है ये इस प्रकार से सीधा निशान ले लिए। अब चेस्ट और कमर, चेस्ट साइज़ है चालीस इंच का, एक चौथाई करने पे दस होगा, तो ये दस इंच का निशान, और जो हम सिलाई मार्जिन लेते हैं केवल वो सिलाई मार्जिन सवा इंच का। बॉडी नाप होता तो हाफ इंच एक्स्ट्रा और जाता है यहाँ पे, लेकिन बॉडी नाप ये नहीं है। आगे बात करते हैं कमर जो है ये है चौंतीस इंच का, इसका एक चौथाई करने पे ये आएगा साढ़े आठ इंच। साढ़े आठ के बाद जो है हम निशान लेते हैं सवा दो इंच का, तो वो सवा दो इंच का ये सिलाई मार्जिन और डॉट, चेस्ट से एक इंच बढ़ के मार्जिन आता है कमर पे, क्योंकि नीचे डॉट लगते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं वापस ऊपर की तरफ आते हैं, आर्म होल और शोल्डर पे थोड़ा सा ध्यान देंगे। जैसे कि हम आर्म होल को थोड़ा डाउन करते हैं, हाफ इंच करीब ये इस तरह से डाउन करना है, और शोल्डर को भी थोड़ा सा डाउन करते हैं। ये पूरा पूरा हाफ इंच नहीं करेंगे तो भी चलेगा, पाव इंच से थोड़ा बहुत ज़्यादा कर देना, ये इतना। इसके बाद हम देखते हैं गला। जैसे सामने का गला है यहाँ पे, जैसे सामने का गला में साढ़े छः इंच का रखना है, तो यहाँ पे क्या निशान लगाएंगे, सवा दो से ढाई, उससे ऊपर नहीं बढ़ना है। सवा दो इंच परफेक्ट होता है, सवा दो पे एक निशान लगाएं। सवा दो पे निशान लगाने के बाद नीचे एक निशान ढाई इंच का लगा लेंगे यहाँ पर, ये इस तरह से। और लंबाई जैसे हम लेते हैं साढ़े छः, तो ये साढ़े छः का निशान।
अब इन निशानों को मिलाना है तो नीचे वाला निशान जो है ये इस प्रकार से मिलेगा और ऊपर से जो ये निशान है वो इस तरह से मिल जाएगा। अब सामने सिंपल गोल गले का शेप देते हैं। चार डांट सादा ब्लाउज आजकल उतने ज़्यादा नहीं बनते, लेकिन फिर भी बहुत से लोग इसको आजकल भी पहनते हैं, तो मैंने सोचा कि इसकी कटिंग आप लोगों को बताई जाए और हेवी चेस्ट साइज़ के लिए ही बताई जाए। तो ये हो गया गले का नाप, सामने गले का। इसके बाद बात आती है चार डॉट, ये इस ब्लाउज का नाम है, तो डॉट कैसे लगेंगे। चारों डॉट को लगाने के लिए एक सिंपल सा मैं तरीका आप लोगों को बता रहा हूँ। डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दिया है, जा कर के चेक करना डॉट पॉइंट कैसे लगता है। इसके लिए मैंने एक डिटेल वीडियो बना रखा है कि शोल्डर से कितनी दूरी पे लगेगा, दोनों डॉट के बीच में कितनी दूरी होती है, ये सारा कुछ वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। डिस्क्रिप्शन पे एक बार जाके लिंक चेक करें। अभी हम बात करते हैं, इंची टेप रखेंगे शोल्डर पे, देखिए ये इस तरह से। तो डॉट कहाँ पे आएगा, ये एक इम्पॉर्टेंट सवाल होता है। लंबाई के हिसाब से आता है कि चेस्ट के हिसाब से आता है। लंबाई चेस्ट दोनों के हिसाब से डॉट लगते हैं। यहाँ पर जो आपका डॉट आएगा ना, ये आएगा पौने ग्यारह इंच पे, साढ़े दस से पौने ग्यारह, इतने में ही ये बैठेगा। उसके बाद इधर से देखिए दोनों डॉट के बीच की दूरी, मतलब हम इस तरफ से जब इसको नापते हैं तो ये आएगा हमारा साढ़े चार इंच पे। ये ऐसे एक निशान यहाँ पे लगा लेना साढ़े चार का। तो इससे क्या है, स्केल का यूज़ करना, दोनों निशान को इस तरह से मिला लेंगे। स्टार मार्किंग जो हमने किया वो हमारा बना हमारा main bust point, dot point. इसके बाद इसके अलावा जो और डॉट आते हैं, इसके लिए मैंने एक सिंपल सा बेसिक फार्मूला बता रखा है कि ये जो आपका डॉट है, दो और डॉट जो लगते हैं वो पौने दो इंच की दूरी पे आते हैं। किधर जाएगा ये, इस तरफ, ये पौने दो इंच की दूरी, और एक डॉट इधर आएगा वो भी पौने दो इंच की दूरी। और जो चौथा और अंतिम डॉट है, ये दोनों डॉट के बीच में लगाना है, ये पौने तीन इंच पे आएगा। ये डॉट के जो दूरी के साइज़ हैं वो कम होते हैं चेस्ट साइज़ के हिसाब से, कम चेस्ट साइज़ों में कम लगता है, लेकिन ये हैवी चेस्ट साइज़ है तो थोड़ा ज़्यादा है। इन डॉटों को मिलाना है तो ये देखिए, ये तो बिल्कुल सीधा सीधा इधर आके मिल जाता है। ये वाला जो डॉट है ये तिरछा मिलता है, ये इस तरह से, और ये डॉट जो है आर्म होल की तरफ चला जाता है। इतना करने के बाद अब ये तो हो गया सभी डॉट पॉइंट। क्लियरली उतना नहीं बता रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन पे लिंक देख लेना, उसमें डॉट पॉइंट के लिए एक पर्टिकुलर वीडियो है तो वो ज़्यादा आप लोगों को समझ में आएगा। आर्म होल की अगर बात करें तो एक इंच की दूरी से जैसे हम पहली गोलाई देते हैं उस तरह से यहाँ पर पहली गोलाई हमें देनी है। उसके बाद जो बात करते हैं दूसरी गोलाई की, तो दोनों गोलाइयों के बीच में हम पौन इंच का गैपिंग रखते हैं। ये क्लियर है फ्रेंड्स। एक चीज़ का ध्यान रखना, जब हम कटिंग करते हैं तो आर्म होल वाली लाइन को जब काटते हैं ना तो ये थोड़ा सा डाउन करके काटना है ताकि आर्म होल की गोलाई अच्छी आए और हमारी आर्म होल पे फिटिंग अच्छी आए। इसके लिए थोड़ा सा इसको डाउन करके काटा जाता है।
अभी हम इसको करते हैं कटिंग। ये बिल्कुल सिंपल ब्लाउज़ है। सिंगल डॉट ब्लाउज के बाद अगर कोई सिंपल ब्लाउज़ आता है तो वो ये है। यहाँ पर देखना, ये हम इस तरह से काटें। उसके बाद इसी चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखेंगे कि इसको डाउन करके काटना है। और ये साइड से काटने पे हमारे दोनों पेपर अलग-अलग हो जाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले गले का कट लगाते हैं, ये सवा दो इंच वाले पे, दोनों पेपर पे एक साथ। उसके बाद ये जो सामने का पल्ला है इसमें हम क्या क्या करेंगे, सबसे पहले गले की कटिंग करेंगे, फिर हम आर्म होल को छांटेंगे। उसके बाद जो है सभी डॉटों के लिए छोटे-छोटे कट लगाने हैं ताकि जब हम इसको कपड़े पर काटें तो चौक से निशान लगा सकें। ये डॉट के लाइन है, इस टाइप से आपको निशान लगाने होते हैं कपड़े पर काटने के लिए। और ये सभी डॉट के पॉइंट पे भी कट लगा लेने हैं। तो ये है सामने का पल्ला, जो कि केवल इतना ही करना है आपको, इसमें कोई ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता नहीं है। बात करें पीछे पल्ले की, तो यहाँ पे भी आज एक सिंपल सा गोल गला बनाएंगे। ऊपर तो सवा दो इंच पे हमने कट लगा रखा है। नीचे की अगर बात करें तो यहाँ पे थोड़ा फैलाव देंगे ढाई से पौने तीन इंच का, और लंबाई जैसे हमें चाहिए, लंबाई हम आठ इंच का या सात इंच का जो भी रखना चाहते हैं उसका निशान लगाएंगे। फिर यहाँ पर ये ढाई इंच का एक निशान लगा लेंगे। ये छोटा सा गला है, उतना डीप नहीं है, ये ऐसे। उसके बाद ऊपर से इसको मिलाएं, मिलाने के बाद सिंपल से गोल गले का शेप देंगे, ये ऐसे, और इसकी कटिंग कर देंगे। फिर हम डॉट के बारे में भी थोड़ा सा बात करेंगे, पीछे पल्ले का जो डॉट लगता है। तो यहाँ पे डॉट जो है फ्रेंड्स पीछे पल्ले में साढ़े चार इंच की दूरी पे आएगा, ये ऐसे, और डॉट की ऊंचाई आपको चार से सवा चार इंच के बीच रखनी है। तो ये इस प्रकार का डॉट आएगा आपका। यहाँ पे एक छोटा सा कट लगा सकते हो ताकि आपको ये मालूम हो कि डॉट कहाँ पे लगेगा। कपड़े पर कटिंग करते हुए चौक से यहाँ भी निशान लगाना होता है, ठीक है। अब यहाँ पर बात करते हैं, देखो स्लीव्स की कटिंग तो आज के वीडियो में मैं बता नहीं रहा हूँ क्योंकि आस्तीन की कटिंग सभी ब्लाउजों के लिए सेम होती है, सिलाई सबकी सेम होती है। अगर किसी को प्रॉब्लम है आस्तीन की कटिंग में और हमारी वीडियो उसने अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका भी लिंक दिया है, जा करके देख सकते हो, या फिर Dileep tailors एप्प में भी आपको बहुत सारी डिटेल वीडियो मिल जाएंगी। थोड़ा सा मैं बता देता हूँ कपड़े पर कटिंग करने के लिए क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर सावधानी रखनी है।
पीछे पल्ले की तो यहाँ पे बात करने की आवश्यकता नहीं है। सामने का जो पल्ला है इसके लिए देखना, ये एक अस्तर का पीस हम लेते हैं, मार्जिन कहाँ कहाँ पे देना है उसको थोड़ा सा देखेंगे। तो ये आपका है चार डॉट ब्लाउज। इसमें हम क्या करेंगे, ये वाले हिस्से में एक सीधा निशान लगाएंगे और फिर पौन इंच का मार्जिन छोड़ेंगे, क्योंकि नीचे हमें पौन इंच का मार्जिन देना है। और इसको आपको डबल फोल्ड में निकालने की आवश्यकता नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है डबल फोल्ड में निकालने की, क्योंकि सामने हुक वाला ब्लाउज़ है। पीछे हुक वाला रहेगा तब भले इसको डबल फोल्ड में निकालें, वैसे इस तरह के ब्लाउज पीछे हुक वाले नहीं बनते। पूरा मार्किंग कर लेना इसमें, ये इस तरह से गले का हो गया, फिर आर्म होल का, और ये जो साइड वाला हिस्सा है ना, इसमें भी पौन इंच का आपका मार्जिन आएगा, तो यहाँ पर भी पौन इंच मार्जिन लें, केवल साइड में और नीचे वाले हिस्से पर पौन इंच का मार्जिन। तो ये इसको उठाते हैं, फिर देख लीजिएगा आप लोग, ये देखिए। अब थोड़ा सा पीछे पल्ले की बात करते हैं। पीछे का जो पल्ला है उसमें डबल फोल्ड में ही आपको कटिंग करना है, ये चीज़ खास तौर पे ध्यान रखेंगे। पीछे का पल्ला हमेशा डबल फोल्ड में निकालें जब भी आप सामने हुक वाले ब्लाउज बनाते हैं, क्योंकि ये पेपर सिंगल पीस होता है, डबल फोल्ड में निकालने पर ही पीछे का पल्ला आएगा। गले का मार्किंग कर लेंगे, आर्म होल का मार्किंग कर लेंगे और पूरा इसमें निशान आपको लगा लेना है, डॉट का निशान वगैरह, कहीं पर कोई मार्जिन इसमें देने की आवश्यकता नहीं है। तो ये था फ्रेंड्स एक सिंपल सा Four dot blouse की कटिंग। अभी थोड़ा बिजी चल रहा हूँ मैं, जिसके चलते डिटेल वीडियो मैं नहीं ला पा रहा हूँ। तो उम्मीद करूँगा आप सभी लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं राजन आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।